हेलो बच्चों, आज हम शुरू करते हैं continuity एंड Diffentiability की exercise 5.3 class 12th math class. तो हमारे सामने क्वेश्चन है two x plus three y equal to sine x. हमें क्या निकालना है, d y by d x. अच्छा, हम शॉर्ट्स के लिए क्या करते हैं, d y by d x को वाई डैश मान लेते हैं ताकि हमको इतना बार बार लिखना ना पड़े, तो वाई डैश हम उसको लिख लेंगे। तो अब हमें क्या करना है, पहले इसको डिफ्रेंशिएट करना है। अच्छा, एक्स है, एक्स का डिफ्रेंशिएशन कितना होता है, वन प्लस थ्री, वाई का डिफ्रेंशिएशन हो गया वाई डैश, ठीक है, साइन का होता है कोस एक्स, ठीक। अब ये टू चला जाएगा इस तरफ, तो हमें मिलेगा three y dash equal to cos x minus two. अब ये थ्री जाएगा डिनोमिनेटर में, तो आंसर आ गया हमारा cos x minus two divide by three, ठीक है। ये इतना ही सिंपल क्वेश्चन था। अब आते हैं क्वेश्चन थर्ड। जो क्वेश्चन सेकंड है वो इसी के जैसा है, वो आप लोग खुद ट्राई करेंगे। हम आते हैं थर्ड पे, इसको भी डिफ्रेंशिएट करते हैं, तो x का वन हो जाएगा तो खाली मिलेगा हमको a। अब पहले पावर का करते हैं तो ये हो जाएगा टू बी वाई, अब y का करेंगे तो वाई डैश, कोस का होता है माइनस साइन वाई, फिर से y का करेंगे तो वाई डैश, ठीक है। अब एक काम करते हैं, साइन को ले आएंगे लेफ्ट की तरफ और ए को ले जाएंगे दूसरी तरफ। ऐसा क्यों किया हमने, ताकि दोनों वाई जो है वो एक तरफ आ जाए, y dash plus sine y y dash equal to minus a. यहाँ से हम क्या करेंगे, वाई डैश कॉमन ले लेंगे, तो यहाँ पे बचेगा two b y plus sine y equal to minus के ए। तो यहाँ से वाई डैश आया हमारा minus a divide by two b y plus sine y, ठीक है। तो ये है हमारा आंसर, ठीक है बच्चों। अब आते हैं क्वेश्चन फोर पे, हमको इसको डिफरेंशिएट करना है। अच्छे में लगेगा प्रोडक्ट रूल। पहले एक्स का करेंगे, हो जाएगा वन, वाई को कुछ नहीं करना है, ठीक, प्लस अब एक्स को बाहर रखते हैं और वाई का कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा वाई डैश प्लस पहले पावर का करेंगे टू वाई, फिर वाई का करेंगे तो y dash equal to ten का होता है सेक स्क्वायर एक्स और वाई का हो जाएगा वाई डैश, ठीक है। अब एक काम करते हैं, जितने भी ये वाई डैश वाले हैं वो एक तरफ रखेंगे, दो तो है ही इधर, इसको भी इधर ले आएंगे, और ये जो सिंगल वाई है ये जाएगा दूसरी तरफ, तो इधर मिलेगा y dash plus two y y dash, इधर से भी आएगा एक वाई तो वाई डैश, इधर हो जाएगा सेक स्क्वायर एक्स माइनस के वाई, ठीक है। अब वाई डैश ले लेंगे हम यहाँ पे कॉमन, तो हमें मिलेगा x plus two y minus one equal to sec square x minus y, ये जाएगा डिनोमिनेटर में, तो वाई डैश आ जाएगा हमारा Sec square x minus के y divide by x plus two y minus one. तो ये हो गया हमारा आंसर, ठीक है। इसको चाहे तो ऐसे बॉक्स में भी लिख सकते हैं, ठीक है। अब आते हैं अपने सिक्स क्वेश्चन पे। तो सिक्स क्वेश्चन में एक काम करते हैं, पहले यहाँ पे लाइन ड्रॉ कर देता हूँ। देखो बच्चों, सबसे पहले इसका करते हैं, पावर का होगा सबसे पहले तो, तो हो जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर, इसमें प्रोडक्ट रूल लगेगा। तो सबसे पहले मैं करता हूँ एक्स का, तो ये हो जाएगा टू एक्स, पहले तो पावर का होगा, एक्स का होता है वन, वाई को कुछ नहीं करना है, ठीक है, प्लस अब वाई का करेंगे, एक्स को कुछ नहीं करेंगे तो वाई डैश, ठीक, प्लस पहले एक्स का करेंगे तो यह हो जाएगा वन, वाई को कुछ नहीं करेंगे, प्लस अब वाई का करेंगे टू वाई वाई डैश, ठीक है, ध्यान रखना है मल्टीप्लाई में है, प्लस अब इसका करेंगे तो three y square y dash, eighty one का हो जाएगा जीरो। तो ध्यान रखना पहले पावर को करते हैं, फिर पावर के बाद जो मेन फंक्शन है उसका करते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे किया, पहले तो इसकी क्यूब था, पावर आ गया गई, वाई हो गया स्क्वायर, फिर मुझे जो मेन फंक्शन दिया है उसका भी डिफ्रेंशिएट करना होता है। अब ये ब्रैकेट ओपन कर लेंगे तो थ्री एक्स स्क्वायर प्लस यहाँ से मिला मुझे टू एक्स वाई, यहाँ से मिला मुझे x square y dash plus यहाँ से मिलेगा y square two x y y dash plus three y square y dash, ठीक है, इक्वल टू जीरो। अब हमें क्या करना है, जहाँ पे भी वाई डैश है उसको कॉमन ले लेना है, ठीक है। यहाँ पे वाई डैश है, यहाँ पे है और इस टर्म के अंदर है, बाकी टर्म दूसरी तरफ ले जानी है। तो यहाँ से हम कॉमन, पहले तो इन दोनों को देखो, एक टर्म ये है हमारी, सेकंड और थर्ड, ये जाएंगी दूसरी तरफ, ठीक। और यहाँ पे क्या बचेगा, वाई डैश एक्स स्क्वायर, यहाँ से हो गया टू एक्स वाई प्लस यहाँ से मिला हमको थ्री वाई स्क्वायर, दूसरी तरफ ये जाएंगी तो माइनस लगा लेंगे पहले ही, क्योंकि तीनों प्लस है तो तीनों को उस तरफ ले जाएंगे। Three x square plus two x y plus के वाई स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ से वाई डैश क्या आ जाएगा, बस इसको डिवाइड कर देना इससे, three x square plus two x y plus y square divide by X square plus two x y plus three y square. तो ये हो गया हमारा फाइनल आंसर। देखो बच्चों क्वेश्चन सेवन है ये, थोड़ा स्पेस बचा है तो यहाँ पे ही कर लेते हैं, ठीक है। इसको थोड़ा ऊपर ले जाएंगे हम। सबसे पहले पावर को करते हैं, तो टू साइन वाई, अब मेन फंक्शन साइन है हमारा, तो साइन का हो जाएगा कोस वाई। अब वाई जो है वाई का भी करेंगे तो वाई डैश, ठीक है। तो एक पावर हो गई, एक मेन फंक्शन हो गया, और एक इसका अंदर जो वाई है उसका, तो तीन टर्म हो गई। प्लस मेन फंक्शन क्या है ये, तो इसका हो जाएगा माइनस साइन जो भी है अंदर एक्स वाई, ठीक है। अब मल्टीप्लाई में हमको एक्स वाई का करना है, तो पहले एक्स का करेंगे तो वन, वाई रहेगा सेम, अब एक्स रहेगा बाहर, वाई का हो जाएगा वाई डैश, और के जो यहाँ पे कांस्टेंट है उसका हो गया जीरो, ठीक है, के का हो गया जीरो, क्योंकि ये दोनों मल्टीप्लाई में है, इनका हमने अलग से करना पड़ेगा, ठीक है। अब देखो बच्चों ये two sine y cos y, इसको हम क्या लिख सकते हैं, साइन टू वाई भी लिखा जा सकता है, वाई डैश माइनस ये हो जाएगा हमारा, अच्छा इसकी मल्टीप्लाई अंदर इसके साथ करेंगे तो ये हो जाएगा वाई साइन एक्स वाई, इसकी मल्टीप्लाई इसके साथ करेंगे तो माइनस के sine x y x y dash equal to zero. अच्छा ध्यान रखना ये मल्टीप्लाई में है, ठीक है। अब हमको वाई डैश कॉमन ले लेना है। वाई डैश किस किस के पास है, वाई डैश हमारा एक तो यहाँ पे है और एक इस वाले टर्म के पास है, ठीक है। बाकी को दूसरी तरफ ले जाना है, तो यहाँ से हमको मिलेगा वाई डैश, अगर मैं कॉमन ले लेता हूँ साइन टू वाई, और यहाँ से मिला minus x sine x y, और ये वाली जो टर्म है ये जाएगी दूसरी तरफ, ये हो जाएगी वाई साइन एक्स वाई, ठीक है। अब बस इसको इसे डिवाइड कर देना है, ठीक है बच्चों। मैं यहाँ पे भी इसको अभी अलग ही कर देते हैं, ठीक है, ताकि डाउट ना हो। तो इससे आगे हमको क्या लिखना है, y dash equal to y sine x y divide by sine two y minus x sine x y, ठीक है बच्चों। ये हो गया हमारा फाइनल आंसर। तो ये हो गया हमारा फाइनल आंसर, ठीक है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखो बच्चों ये आ गया हमारा question number nine, y equal to sine inverse two x divide by one plus x square. ऐसे क्वेश्चन को करने का एक सीधा सा तरीका है, हमको x की जगह क्या मान लेना है, टेन थीटा, ठीक है। और बाद में हम क्या यूज़ करेंगे, थीटा की जगह टेन इनवर्स एक्स, ठीक है। इसको अभी यूज़ करते हैं, इसको लास्ट में यूज़ करेंगे, ठीक है, ये ध्यान रखना। तो रख देते हैं हम अपना y equal to sine inverse Two tan theta one plus tan square theta. अब देखो एक फॉर्मूला आता है, ये जो वैल्यू है ये साइन टू थीटा की वैल्यू होती है, ठीक है। तो y equal to sine inverse अंदर आ जाएगा साइन टू थीटा। अब देखो बच्चों साइन इनवर्स और साइन एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगे, सिर्फ बचेगा हमारा y equal to two theta. अब थीटा की वैल्यू वापस से रखेंगे तो y इक्वल टू मिलेगा हमको टू टेन इनवर्स एक्स, ठीक है। अच्छा बच्चों टेन इनवर्स का भी डिफरेंशिएशन क्या होता है, देखो ब्रैकेट में लिख लेते हैं। अगर हमको डिफरेंशिएशन करना हो टेन इनवर्स एक्स का तो ये होता है हमारा one divide by one plus x square, ठीक है, ये ध्यान रखना। अब हमको डिफरेंशिएट करना है तो टू रहेगा साथ में, बस टेन का हो जाएगा ये वन प्लस एक्स स्क्वायर, तो ये हो गया हमारा फाइनल आंसर, ठीक है। तो ये हो गया हमारा आंसर। अब चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि है ये। अब हमें यहाँ पे क्या पुट कर देना है, वही सेम एक्स की जगह हमको टेन थीटा पुट कर देना है और फिर बाद में थीटा की जगह टेन इनवर्स वापस से, क्योंकि हमारा जो आंसर है वो एक्स में ही आना चाहिए, ठीक है। बस थीटा क्या है, थीटा बस क्वेश्चन को सिंपल करने का ट्रिक है। चलो अब यहाँ पुट करते हैं तो y equal to tan inverse three tan theta minus tan cube, नीचे आ जाएगा हमारा one minus three tan square, ठीक है। अब बच्चों ये जो फॉर्मूला होता है टेन थ्री थीटा का फॉर्मूला ये होता है, तो टेन इनवर्स ये मिलेगा हमको टेन थ्री थीटा, वही कट हो जाएंगे कैंसिल आउट, तो y मिलेगा हमको थ्री थीटा। तो थीटा की वैल्यू वापस से पुट करेंगे तो टेन इनवर्स एक्स, डिफरेंशिएट करेंगे तो वही तीन, टेन का भी पता था ये है वन प्लस एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो ये बस इतना सिंपल क्वेश्चन है। अब बढ़ते हैं आगे की तरफ, क्वेश्चन इलेवन। देखो बच्चों इस क्वेश्चन में question eleven cos inverse one minus x square one plus x square, same वही चीज़ है, एक्स की वैल्यू टेन थीटा ही रखनी है और बाद में हमको थीटा मिलेगा टेन इनवर्स एक्स, ठीक है, दोनों में अप्लाई होगा ये चीज़ें। तो वैल्यूज रखते हैं, y equal to cos inverse one minus tan square theta one plus tan square theta, ठीक है। अब अंदर क्या बन जाएगा, अंदर ये होता है कोस टू थीटा, तो ये बन जाएगा कोस टू थीटा, कोस से कोस कैंसिल, मिला हमको टू थीटा, मतलब कि y equal to two tan inverse x. तो डिफ्रेंशिएट करेंगे तो y equal to two, tan का भी बताया था हमने वन प्लस एक्स स्क्वायर, ठीक है। ये हो गया हमारा आंसर।
चलते अपने क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की तरफ। इसमें भी सेम वही बच्चों टेन थीटा ही रखना है, तो y equal to sine inverse one minus tan square theta one plus tan square theta, ठीक है। वापस से क्या बन जाएगा, sine inverse cos two theta, पर आप तो ये कैंसिल आउट नहीं हो सकते, तो इसका क्या इलाज है? देखो बच्चों एक फॉर्मूला होता है, ये इनवर्स वाले चैप्टर में है, sine inverse x plus cos inverse x होता है पाई बाय टू, तो एक को दूसरे में लिखा जा सकता है पाई बाय टू में से माइनस करके, ठीक। तो y equal to sine inverse को क्या लिखा जा सकता है, pi by two minus cos inverse x, तो pi by two minus cos inverse x की जगह क्या दिया हुआ है, टू थीटा, ठीक। अब कोस और ये एक दूसरे को कैंसिल आउट करेंगे तो हमको मिलेगा pi by two minus two theta, तो y हो जाएगा pi by two minus two tan inverse x. अब हम डिफ्रेंशिएट करेंगे तो पाई बाई टू क्योंकि एक कांस्टेंट है तो जीरो हो जाएगा, माइनस के टू टेन इनवर्स का क्या होता है one by one plus x square. तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, ठीक है। कुछ ज़्यादा इसमें अलग से ट्रिक नहीं थी, सेम वही ट्रिक हमने लगाई है। अब बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ। बच्चों थर्टीन आपको खुद से ट्राई करना है, फोर्टीन पे आते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आ गया क्वेश्चन साइन इनवर्स ब्रैकेट में two x under root one minus x square bracket बंद। इसमें क्या रखे, टेन रखे, टेन रखेंगे कुछ नहीं मिलेगा। अगर मैं यहाँ पे कोस रख देता हूँ तो वन माइनस कोस स्क्वायर होता है साइन, और ब्रैकेट के बाहर आएगा तो स्क्वायर खत्म हो जाएगा, साइन बचेगा। यहाँ पे कोस रखूंगा तो टू कोस साइन, तो यहाँ पे फॉर्मूला बनेगा साइन टू थीटा का। देखो कैसे, मैं यहाँ पे एक्स की वैल्यू पुट करता हूँ कोस थीटा, ठीक है, और थीटा होगा क्या हमारा कोस इनवर्स एक्स, इसको बाद में यूज करते हैं। तो y equal to sine inverse two cos theta under root one minus cos square theta, तो y इक्वल टू आ जाएगा sine inverse two cos theta, यहाँ पे क्या बचेगा sine square theta, under root से बाहर आएगा तो sine inverse two cos theta sine theta, ठीक है। ये तो फॉर्मूला होता है किसका, साइन टू थीटा का, ठीक है। साइन से साइन कैंसिल, तो y बचा टू थीटा, तो y की वैल्यू आ जाएगी टू कोस इनवर्स एक्स। अब याद रखना बच्चों, जो कोस का इंटीग्रेशन होता है y equal to two cos का होता है ये minus one under root one minus x square, ठीक है, ये होता है कोस का minus one by under root one minus x square. और अगर हमको साइन इनवर्स का चाहिए बस ये माइनस हटा देना, हो जाएगा, ठीक। अब आते हैं इस क्वेश्चन पे। इस क्वेश्चन में हम क्या करते हैं, x की जगह पुट कर देंगे हम यहाँ पे सेम वही कोस थीटा। चलो y equal to sec inverse one minus two cos square theta minus के वन। अच्छा बच्चों, आपने एक फॉर्मूला पढ़ा होगा, two cos square theta minus one equal to होता है कोस टू थीटा, ठीक है, ये इलेवेंथ क्लास में था फॉर्मूला। तो इसकी जगह हम क्या लिख सकते हैं, कोस टू थीटा। तो y equal to sec inverse one by cos two theta, और वन बाय कोस क्या होता है, सेक, तो ये हो जाएगा सेक टू थीटा, इनवर्स से फंक्शन कैंसिल आउट हो जाएगा, मिलेगा टू थीटा, मतलब कि टू कोस इनवर्स एक्स, ठीक है। अगर थीटा निकालोगे तो कोस इनवर्स एक्स। अब यहाँ पे डिफ्रेंशिएट करते हैं, वही टू रहेगा बाहर, अंदर आ जाएगा हमारा minus one under root one minus x square, ठीक है बच्चों। तो ये है हमारा फाइनल आंसर, और इसके साथ ही ये वाली एक्सरसाइज हो गई है ख़त्म, ठीक है, ये वाली एक्सरसाइज हो गई है ख़त्म। तो अब हम मिलेंगे अपनी अगली वीडियो में 5.4 के साथ। इससे रिलेटेड अगर कोई डाउट वगैरह है तो आप हमसे कमेंट में पूछ सकते हैं, ठीक है बच्चों। मिलते हैं अगली वीडियो में।